Hello guys, welcome back to education I Q. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का हम लोग the hindu newspaper देखेंगे। डेली मैं आपको the hindu newspaper पढ़ाता हूँ, जिसमें हम लोग आठ से दस मिनट के अंदर अंदर जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है the hindu newspaper की, चाहे कोई इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो, करंट अफेयर रिलेटेड हो या आपके नॉलेज के रिलेटेड हो, उसको हम लोग कवर करते हैं आठ से दस मिनट में। तो रेगुलरली इन सेशंस को देखो, आपके करंट अफेयर भी कवर हो जाएंगे और आपका जो नॉलेज है ना वो डे बाई डे इंप्रूव होगा। पूरे वर्ल्ड में, दुनिया में क्या चल रहा है, हर एक आर्टिकल की, हर एक न्यूज़ की मैं आपको एक स्टोरी टाइप, एक समरी टाइप बताऊंगा ताकि आपकी चीज़ें जो है वो याद रहे। तो स्टार्ट करते हैं आज का the Hindu newspaper without any time waste. मेरा नाम है अभिलाष। तो हमारी फर्स्ट न्यूज़ क्या है, आपको पता है कल जो है इलेक्शंस का रिजल्ट आया है, जिसमें बीजेपी जो है ना उसने हिंदी बेल्ट जो है ना, मतलब हिंदी वासी जो स्टेट्स हैं उनमें कम कंप्लीट स्वीप की है, जैसे मध्य प्रदेश हो गई, राजस्थान हो गई, छत्तीसगढ़ हो गई। लेकिन कांग्रेस जो है वो तेलंगाना में जो है वो जीत गई है। ठीक है, तो ये इलेक्शंस के रिलेटेड है, ज़्यादा इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, कल आपने दिन भर देखा ही होगा। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग चलेंगे। हाँ, आम आदमी पार्टी जो है ना उसको एक भी सीट नहीं मिली है। ठीक है, जिन सीटों पे वो लड़ रही थी एक भी सीट उनको नहीं मिली है, ये भी आपको पता होना चाहिए। हालांकि पंजाब में जो है वो आम आदमी पार्टी जो है वो पीछे जीत चुकी है। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग चलेंगे। हाँ, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, highest cases of sexual violence make Delhi most unsafe for women. तो अभी national crime record bureau N C R B की एक रिपोर्ट आई है जिसने बताया है कि दिल्ली जो है ना वो सबसे, मतलब नाइनटीन जो मेट्रो सिटीज़ है ना उनमें सबसे हाईएस्ट जहाँ पे जो सेक्सुअल वायलेंस होता है वो सबसे ज़्यादा दिल्ली के अंदर होता है। तो कोई भी अगर आपको आंसर राइटिंग लिखना है किसी एग्ज़ाम में तो इन चीज़ों को आप लोग रेफरेंस दे, दे सकते हो। रेफरेंस जैसे नेशनल, ये जो रिपोर्ट आई है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की, तो इसको आप लोग देख सकते हो कि दिल्ली जो है वो सबसे सेक्सुअल सिटी है इंडिया के रूप में, मतलब सेक्सुअल इन the sense के यहाँ पे सेक्सुअल वायलेंस बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग चलेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट होगी आपके लिए। पॉलिटिकल न्यूज़ को कवर कर नहीं करेंगे क्योंकि उससे कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। ठीक है, उसके बाद तेलंगाना में जीत गई, ये भी पॉलिटिकल न्यूज़ है तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद थ्री वन से बीजेपी जीत चुकी है। हाँ, ऑन रीक्रिमिनलाइजिंग अडल्ट्री। अडल्ट्री क्या होती है ना, अगर सपोज करो किसी का कोई हस्बैंड है तो उसका कोई आउटसाइड एक्स्ट्रा मैटरनल अफेयर है, मतलब उसका किसी और की वाइफ के साथ अफेयर है या किसी और लड़की के साथ अफेयर है, उसके साथ वो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट में रहता है, उसको बोलते हैं एडल्ट्री। तो अभी क्या हुआ है रिसेंटली जो है ना, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो है जो एग्जामिन कर रही थी, जो हमारे नए तीन लॉज आए हैं ना, जो इन मतलब हिंदी में इनको नाम दिए गए हैं, जैसे I P C हो गया, सी आर पी सी हो गया, ठीक है, तो इनको एग्जामिन कर रही थी वो क्रिमिनल बिल्स को। तो उसने इस चीज़ को रिकमेंड किया है कि हमें दोबारा से क्रिमिनलाइज करना चाहिए किसको, अडल्ट्री को। अडल्ट्री मैंने आपको बता दिया क्या होता है। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि उन्होंने तीन बिल जो थे उनको एग्जामिन किया, जैसे I P C हो गया, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने सी आर पी सी हो गया, और इस चीज़ को रिकमेंड किया कि हमें क्रिमिनलाइज करना चाहिए। दो हज़ार अठारह में क्या हुआ था आप सबको पता होगा, जो सेक्शन फोर नाइन सेवन है जो इसे डील करती है I P C की, उसको उसमें Joseph Shine versus Union of India, ये आपको पता होना चाहिए। इस केस में अडल्ट्री को जो है ना वो नॉन क्रिमिनलाइज कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सीधा कि ये कोई क्राइम नहीं है और इसको जो है नॉन क्रिमिनलाइज कर दिया था दो हज़ार अठारह में। लेकिन अभी जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है वो उसको क्रिमिनलाइज करने की जो है वो बात कर रही है। तो एक सीनियर एडवोकेट है गोपाल शंकर नारायणा, उन्होंने बोला है कि अडल्ट्री को क्रिमिनलाइज करने में दो प्रॉब्लम्स है। पहली ये है कि ये चीज़ बोलना कि हम लोग इस इसलिए इसको जो है डिक्रिमिनलाइज कर रहे हैं क्योंकि ये जो प्योरिटी है ना उसको, जो मैरिज की प्योरिटी है उसको सेव करती है, मतलब मैरिज को पवित्र रखती है, इसीलिए हमको तो ये क्लासिफिकेशन ठीक नहीं है। और दूसरा ये कि वुमेन को एक प्रॉपर्टी की तरह अपनी प्रॉपर्टी मानना, ये भी एक गलत धारणा है इसको क्रिमिनलाइज करने की, ठीक है। उसके बाद making it gender neutral would do away with the second. इसको हम अगर हम लोग जेंडर न्यूट्रल कर देंगे, मतलब वुमेन भी उतनी ही दोषी मानी जाएगी अगर वो एक्स्ट्रा मैटरनल अफेयर करती है, और मैन भी उतना ही अगर दोषी माना जाएगा, तो हो सकता है हमारी जो फर्स्ट प्रॉब्लम है ना, ठीक है, जो मैरिज को लेके है वो सॉल्व हो जाए। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग चलेंगे। उसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट होगी अडल्ट्री के बारे में I hope आपको समझ आएगा। आज सिर्फ असेंबली पोल्स के बारे में आया हुआ है, ठीक है, क्योंकि कल इलेक्शन जो थी वो हुई है तो उसी चीज़ की जो है वो चर्चा में है। उसके बाद डिसइंफॉर्मेशन के बारे में लिखा, हाँ इसराइल जो है ना, इसराइल ने जो है ऑर्डर दिए हैं कि आप लोग जो है ना इवैक्यूएट कर दो, जगहों को खाली कर दो, क्योंकि जो बॉम्बिंग है ना अभी वो साउथर्न गाज़ा की तरफ भी जो है वो धीरे धीरे इसराइल जो है वो शिफ्ट कर रही है। तो उसने सीधे सीधे जो है वो वार्निंग दी है। इसमें और कुछ नहीं है, डेली इसके रिलेटेड न्यूज़ आती रहती है। इसराइल और पैलेस्टीन के अंदर जो हमास के अंदर जो है वो वॉर चल रहा है। एक सौ पैंतीस Chinese boat spotted near reef of Philippine. तो फिलिपीन का जो रीफ है ना, रीफ क्या होता है, ये एक मतलब एक एनिमल का जो पार्ट रहता है ना, पोलिप पोलिप, ठीक है, उसकी जो स्केलेटन रहता है ना उसके ऊपर ये एक पहाड़ी टाइप बन जाता है। तो वहाँ पे चाइनीज़ की जो है वो बोट्स देखी गई फिलिपीन के अंदर। तो साउथ चाइना सी में ऐसी हरकतें जो है ना वो चलती रहती हैं, ठीक है, तो यही इसमें लिखा हुआ है। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग चलेंगे। यूक्रेन ने जो है ना रशियन रशिया के ऊपर आरोप लगाया है कि वो जो जिन सोल्जर्स ने सरेंडर कर दिया है, आत्मसमर्पण मतलब कर दिया है, सरेंडर कर दिया है, ठीक है, उनको भी जो है वो रशिया जो है वो उनको किल कर रहा है, मार रहा है। तो इस चीज़ का उन्होंने आरोप लगाया है। उसके बाद India agree to withdraw troops from Male, Male मतलब जो मालदीव्स की कैपिटल है, से मिजू आफ्टर मीटिंग मोदी। तो मैंने आपको एक दो तीन हफ्ते पहले बताया था कि जो भी फिलिपीन के जो मिजू हैं, नए जो प्राइम मिनिस्टर आए हैं, उन्होंने बोला था कि इंडिया जो है अपनी जो आर्मी है उसको फिलिपीन से हटा दे। लगभग पचहत्तर सोल्जर्स वहाँ पे डिप्लॉय थे। तो इंडिया ने जो है इस चीज़ को एग्री किया है और बोला है कि ये जो है हर कंट्री का राइट है। और ये क्रिकेट के बारे में इंडिया सीरीज़ जो है वो जीत चुका है ऑस्ट्रेलिया से। तो पूरा न्यूज़पेपर मैंने आपका शॉर्ट टर्म में कवर कर दिया है। वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, और जो नया बच्चा जुड़ा है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन के थ्रू पता चल जाए। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे हर जगह शेयर करें और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। जैसे ही वीडियो आएगा तुरंत मैं आपको वहाँ पे लिंक दे दूँगा। डेली मेरा शाम को सात बजे जो है वो वीडियो आएगा। जय हिंद।